भाडे देहसील की ग्राम गुदाहा में एकी परिवार के तीन तीन बिल दिये जा रहा है पहला बिल पवन पिता लक्षमन परिहार के नाम से दिया जा रहा है दूसरा बिल लक्षमन पिता हरी सिह परिहार के नाम से दिया जा रहा है जबकि हरीसिया परिहार की चार बश पहले प्रतिव हो चुकी है फिर भी बिल आ रहा है लक्षण परिहार ने कई बार पंडोखर विदुत विभाग के अधिकारियों से निवेदन किया दलालोद्वारा रुपय मांगे जा रहे हैं गरीब किसान कहां से रुपय दे जबकि किसानों का कहना है जै मनसूर खान व यासीन खान दुवारा लगादार भ्रषण चार किया जा रहा है पांच वर्षों से एक ही जगर जमिन हुए हैं इन्हें हटाकर निश्पक्ष जाज कराई जाए सरकार को लाखों का चुना हर वर्ष रगाते हैं शेत्री विधायक रक्षा सरूनिया ने भी आवाज उठाई है फिर भी अभी तक कोई कारवाई नहीं हुई है हखना दlara 12 साल का है और जाकि पहले बिल आता नहीं था और बिल जा फे खत बाई इसके बाद बन चालु किया कि बन जो की है नहीं आप ने कहीं सिखात किये दिए करी दी मतलब कोई सुनता नहीं है पंडोखर जाते हैं ठराना अब पैसा लियाओ तो भी काट दूगा पंडोखर मैं बोलती हैं आप कब गए ते किस से पुछाबने आप से दो महीना पहले गाए थे आप जानते तो नहीं है कि कुछ हैं कुछ आप या चाहती है हम जी चाहती है कि क्या नाम है तम्हारा क्या समस्या है में है करें है जोने तोट गई है एम तूट गई है वाप जिन IRAD है कोई सुनती नहीं करको चाही है लिए को भी साथ जाना हो गया जब से लोगने इसी पर कार ड़ी है बताईए सर यहाँ पंडोखर में जेई मनसूरी मनसूर खान और यासिन खान के दौरा छेतर में किसानों के से बरावर लूट की जा रही है कि जो लोग पैसे दे रहे हैं उनके कनेक्शन चल रहे हैं जो लोग पैसे दे रहे हैं उनके बिल कम किये जा रहे हैं जो लोग बिल नहीं दे पा रहे हैं, नोगों को प्रेशन किया जा रहा है. इस वारे में पहले भी छेतेर्पिखे से उन्हों ने सिकायत के थी और उन्होंने शाथ कोई पतर भी लिखा था. लेकिन इस वारे में अभी तक कोई कारवायी नहीं हुए है. बिजले विवाक के अधकारियों से भी पूचा जा रहा है फिर भी कारवाई नहीं हो रही बर्तमान में आपकी सरकार है इस वारे में आप क्या कहना चाहते हैं और क्या कारवाई करवाईंगे इस वारे में अपने पिचार बताएं देखो जीतनवाई ऐसा है कि आपके द्वारा पूर में जो समाचर लगाया गया था वो जो चैनलों पर हमने देखा था उसके मात्यम से हमने बरेट चतकारियों से अपने दूरुपास पर चर्चा हुई कारवाई लंबे थे चुकि आचार सहता है और अभी कोई एक्सन नहीं लिए जा सकता जहां तक आपने यह जो प्रक्रणाफ संग्यान में ला रहे हैं सरकार हमारी हमारी सरकार हर गरीब तबके को हराम आदमी को सुदाया देना चाहती है उनको उनकी मूलवू सुदाया बहाल कराने के लिए संखल बते हैं तो पूरा मामला हम उसको चुनाओ के ँझाने के लिए सब्सक्राह को मूत लिए साइ saç काफा माम उसके लिए उसके लड़के में। पैसे बार बार मांगे जा रहे हैं फिर भी उसका connection नहीं काटा जा रहा है आप इस बारे में क्या कहेंगे बिलकुल आप सही बोल रहे हैं ऐसे कई मामले संग्यान में आए हैं और चुकि अभी हमारे फुछ दिर पहले वीटी साफ से बात हुई हुगा क्या है कि इन्होंने प और कुछ चीजे हमने बहुत एक सत्या पर रहे हैं और कुछ चीजे हमने बहुत एक सत्या पर